असलाव लेकुम रख्मतुलाव बरकात I hope you guys are having a good time there आज हमारे पास है लाज़त नमबर 17 17 जो के है conjunctions के मतलग यह जो वर्ड classes होती हैं जिनको हम parts of speech बोलते हैं उसका एक जूज है conjunction conjunct बोलते हैं connection बोलते हैं basically जोडने को तो हमारे पास English language में बहुत सारे conjunction हैं जिनको हम दिखेंगे एक कंजक्शन के अंदर हम जो उसकी coordinating conjunctions है उनको दिखेंगे coordinating conjunctions होते हैं basic conjunction या simple conjunction इनको बोलते हैं और इसका और पी interesting नाम है जिनको बोलते हैं fanboys यह आपको मैं भी बताता हूं यह जुम्ले के अंदर हमांगी पैदा करते हैं रबत पैदा करते हैं जोड़ते हैं कैसे आम देखते हैं इस सेवन है इनको बोलते है fanboys में आप लिग देता हूं आपको समझा जाएगा fanboys यह acronym है यह इनका इनके शौर नेम याद रखने का बिसकली यह सारे यह होते है एफ फर फॉर एफर एंट एन फर नौर बी फर बट ओफ और वाई पर यह स्वर सो यह साथ कंजंक्शन से कोडिनेट कोडिनेटिंग कंजंक्शन से इसको बोलते हैं और इनको याद रखते ह लिखने के लिए हम fanboys यह जुम्ला अमने यह वर्ड यूस करते हैं तक हम याद रहा जाएं के कोडिनेटिंग कंजंक्शन कौन-कौन से हैं अब इनको ओकर देखते हैं के मतलब के हैं पर इनकी यूजिश की बतालिक पढ़ेंगे सबसे पहले मारे पास है फॉर फॉर को का इसका मतलम होता है because yes since अगर आप mostly आजकल तो यह फॉर का मतलम हम यूजिश करते हैं इसके जाए हम since या because कवर्ड यूजिश करते हैं कैसे look at example I bought water for I was thirsty मैंने पानी घरीदा क्योंके मैं प्यासा था लेकिन हम जो आजकल बोलते हैं यह लिखते हैं basic level पर हम कहते हैं I bought water because I was hungry यह फिर I bought water since I was hungry I mean since I was thirsty for covered come use होता ही informal speech है second हमारे पास and and का दो सब को पता होगा इसका मतलब है in addition to किसी चीज में जाफा करने के लिए वहां पर and का conjunction use करते हैं I love chicken and lamb kebabs मैं चिकन और लेम कबाप संद करता हूँ यहां पर and मैंने डाला ताके दो nouns को मैं जोड सकूं नौर अच्छे यह नौर को पताने से पहले मैं आप बता दूंजेक्शन का basically मतलब होता है यह यह चोड़ते हैं दो जुमलों दो वर्टों को दो लफजों को nouns भी हो सकते हैं द नौर का मतलब होता है और यह किसी नेगेटिव आइडिया को शोग करने के लिए इसमाल करते हैं for example, he does not smoke, nor he drinks, वो सिगर नहीं पीता नहीं वो शरब नोशी करता है तो यहां पर does not cover शोग कर रहा है negativity को in fact यह एक अच्छी चीज है तो लेकिन negativity को शोग कर रहा है कि वो नही करता है यासा कि जुमले नहीं था हमने पड़ पॉसिटिव नेगेटिव क्वेश्चन तो वो नेगेटिव नौर ही द्रिंक्स तो यह नौर कबर यहां से शोग कर रहा है नौर मतलब हो शरब नौशी नहीं करता है बट यह तो बहुत जादा यूज होता है इत मेंस पैचास साल क यह तो फीर है वो जिमांकर लागता ही तो यहां जो करते हैं तो वो फों से करते हैं इस-णर उस-ई tar so does he have apple or samsung phone उसके पास apple का फून है यह samsung का फून है तो यह जो यहां पे लफज है उसके पास पूछने के लिए जवाब में करते हैं उसको बंदे को शोर नहीं हो तो इसे भी बोल सकते हैं कि यह भी फॉर्मल ताइप है लिखने बगारा में इसका मतलब होता है बट ही इस एक यह यह वर्किंग वह बिमार है लेकिन फिर भी काम कर रहे हम लें क्या यूज करते हैं यह इस एक पट ही इस वर्किंग हम बढ़ लगाते हैं असान इंगलिश के लिए यह यह इस देरफॉर नतीजा रजल्ट है आई वसंगरी सो आई एट ओल्द फीजा मैं भूखा था सो मैंने सारा यह पीजा खा दिया अखे अभी तो हम पढ़ेंगे जो पूर्ट इपोर्टन चीज है फैन बोई के वाले से यानिके जो कोडिनेटिग कंजिक्शिंस है यह जो फैन ब लग टो में चीन्जा था मृत सगरी किता ऑन बोई एल्हा झाज्ग कर दोणिख का HOT G20910 opinιο फैन ठीजिया थाल्ट फन फन च 내용 है यह जो पूर्टनों धन डोर्टनेटिग कंजूकर्ंट इऄ थाल्मट वरू सम्ट नह जो लो फैनि आप बूंटे से फिन फ्सक्षा-टर जो लास्मिनम नहीं को नहीं दो नहीं केबाब विज दो फ्रेज यह दो वर्ट कनेक्ट करेंगे उनके दम्यान we don't need any comma innocent tense for example iPhone 11 and Samsung 20 or latest the latest sorry the latest phones जो iPhone 11 है और यह Samsung 20 वो आच के दोर में सबसे नहीं जाद मुबाइल है तो यहां पर जो ends हो लगा है fanboys और यह जहां पर phrases और words है so there's no comma needed we haven't put in comma in between these two second a comma needed if fanboys fanboys यह वाले connect to clauses clauses first of all just remember what are clauses clauses is basically called to a sentence and there is a rule a sentence ka johotan uskander there must be a subject and there must be a verb if there is no subject and verb that wouldn't be called a sentence and joe clause होगी उसके अंदर एक पर भूरी होना चाहिए और एक subject होना चाहिए so comma needed if fanboys connect to clauses for example I was tired so I slept early यहां पर tired के बाद मैंने comma डाला so I saw यहां पर fanboys है I slept early क्योंकि यह दोनों जूमलों में देखे यह equal strength है दोनों जूमले क्योंकि यह independent clause है so I was subject and tired was verb was is also a helping verb so I subject slept a work so it makes a clause the third one is comma needed if fanboys connect more than two words or phrases जहां पर भी जुमले के अंदर more than two words यह phrases आ जाएं उनको separate करने के लिए we need comma like I like to eat apples comma oranges comma kiwi and banana जो आकरी दोंगे उनके दर्मयान end डालना है और उनसे पहले जितनी भी होंगे उनके दर्मयान हमने separation करने के लिए comma डालना so these are the rules for coordinating conjunctions of envoys I hope you have understood today's lesson please practice them if you just want to know them for the sake of speaking then it's all right otherwise if you are concerned about your grammar and want to write down in writing then you must remember the comma rules yes thank you very much I'll see you Nelson number 18 till then अपना के आर की मजदी आदेदी अल्लाफीज आमेलेकम